नमस्कार, मैं Lakhan Salvi और आप देख रहे हैं Daily Rajasthan. padarada चित्रावास मार्ग पर हरे भरे पुराने वृक्षों के बीच स्थित है hansraj vachhraj mandir. ये ठाकुर जी का मंदिर है। बाईस जनवरी को ayodhya में श्री ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। इस अवसर पर padarada के समीप स्थित इस पौराणिक hansraj vachhraj mandir में कई आयोजन होने वाले हैं। यहाँ श्री hansraj vachhraj सेवा समिति की ओर से पांच दिवसीय हवन यज्ञ आयोजित किया जा रहा है। समिति के अध्यक्ष गणपत सिंह ने बताया कि अठारह जनवरी से यहां पांच दिवसीय पंचकुंडीय विष्णु महायज्ञ आयोजित किया जा रहा है। यज्ञ में गांव के ग्यारह जोड़ों द्वारा लगातार आहुतियां दी जा रही है। आप देख सकते हैं मंदिर परिसर में यज्ञ मंडप बनाया गया है, जहां पंडितों द्वारा मंत्रोच्चारण किया जा रहा है व यज्ञ वेदियों पर बैठे यजमानों द्वारा आहुतियां दी जा रही है। दिन में यज्ञ करने के बाद रात में यहाँ भजन कीर्तन किए जाते हैं। उप सरपंच रतन मेवाड़ा ने बताया कि यज्ञ का समापन बाईस जनवरी को किया जाएगा। उसके बाद शोभा यात्रा निकाली जाएगी और महाप्रसादी का आयोजन किया जाएगा। इस मंदिर में काफी संख्या में हरे वृक्ष है, पानी का कुआं है। मुख्य द्वार के ठीक सामने हंसराज जी का मंदिर है। हंसराज जी के मंदिर के दाईं ओर वच्छराज जी का मंदिर है। padarada के पूर्व सरपंच रामलाल सोनी ने बताया कि हंसराज जी की मूर्ति चतुर्भुज है, यानी मूर्ति शंख, चक्र, गदा व पद्म धारित है। यह मूर्ति क्षेत्र की सबसे बड़ी मूर्ति है। इसमें चौबीस अवतार दर्शाए हुए हैं। विक्रम संवत बारह सौ दो में इस पौराणिक मंदिर का जीर्णोद्धार किया गया था, यानी यह मंदिर सैकड़ों साल पुराना है।